हलो गाईज कैसे हैं आप सब आता है आप सभी अच्छे होंगे एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल ग्यानोची में बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपकी दोस्त अंजू और आज मैं फिर से आपके लिए एक नया व्लोग लेकर किया हूँ आज संडे है तो संडे का मेरा सारा काम हो गया है नाना दोना भी हो गया है और सबसे पहले आप सभी को विश्कर्मा पूजा की हर्दिक सुप काम ना है आज विश्कर्मा पूजा है सुबा जल्दी सब लोग उठ गए थे और सुबा की पूजा भी जल्दी जल्दी हो गई थी और हस्वन को आफिस भी जाना था क्योंकि आफिस में भी पूजा होनी थी तो वो चले गए हैं और हमारे भी घर की सारे काम हो गए हैं बच्चे नहीं उठे हैं सोके, वो थोड़ा लेट उठे हैं, बच्चे गरीब 9 बजे उठे हैं सोके, तो सोने के वो, उनका नास्ता भी मैंने रेडी कर दिया था, लेकिन जो मैंने पकाया था, मैंने सबजी पराठा उनके लिए बना के रखा था, लेकिन बच्चों का बिल् बच्चों की स्कूल की युनिफर्म जो थी वो भी धुलनी है क्योंकि आज संड़े और आव सबी जानते हैं कि संड़े के दिन हम लोगों के पास बहुत सारे काम होते हैं तो अब उसको भी हमें धूलना है हमने पूरा चितना भी हमारा कपड़ा था सारा उपर पहुंचा दि अच्छा लगा, थोड़ा सा तो खाया है, कपड़े हम उपर ले आए हैं और हमारे कपड़े आधे धूल भी चुके हैं, कल स्कूल ना होता बच्चों का तो आज हम कपड़े नहीं धूलते क्योंकि आज विसकर्मा पूजा थी तो इसलिए हम लोग एक दो बजे तक बिजी र लेकिन स्कूल है, और बच्चों के कल से एक्जाम भी स्टार्ट हैं, तो इसलिए जो ड्रेस है बच्चों की धूलनी जरूरी थी, तो ड्रेस के साथ हमने और भी बहुत सारे कपड़े धूले हैं, कल भी हमने बहुत सारे कपड़े धूले थे, धेरों कपड़े हमने धूले तो यहां पर हलवाई आ चुके हैं और अपना खाना Burana सुरू कर चुके हैं आप लोग देख सकते हैं कि ये ऐन अपना खाना बना रहे हैं तो आज सामब को हम सब की पार्टी है तो हम सब लोग पार्टी करेंगे इसलिए हम जल्दी जल्दी से अपने सारे काम निफ्टा ले रहे हैं और बच्चों के सूज भी बहुत जदा गंदे हैं तो हमें सूज भी धूलने हैं तो कपड़े ड्रेन हो चुके हैं और हम एक एक करके सारे कपड़े फैला देंगे और उसकी बाद भी हमें बहुत सारे काम हैं क्योंकि आप सभी जानते हैं कि चाहे जितना हम लोग करते रहें दिन भर काम करते रहो लेकिन काम खतम नहीं होते हैं तो आज संडे है तो संडे के दिन तो बहुत ज़्यादा काम रहता है क्योंकि मन चाहा खाना मन चाहा हम लोग नोकी party है तो आज साम का खाना हमें नहीं बनाना पड़ेगा तो बच्चेँ की dress धूल चुकी है और आपि जो और कपड़े हैं तो वह अभी धूलने बाकी हैं क्योंकि ड्रेस जयादा ज़रूरी थी तो इसलिए हमने सबसे पहले dress धूली है tamकि dress कहीं सूख को ना रह जाए इसलिए हमें ड्रेस पहले धुल नी थी तो हमने ड्रेस धुल के फैला दी है और जो कपड़े दूसरे हैं वो भी हम एक एक करके डाल देंगे सुखा लेंगे क्योंकि ये हम साम की समय कपड़े धुल रहे हैं और एक घंटे बाद इन कपड़ों को हम नीचे उ उड़ा लिये हैं और इसको तह करके भी रख दिया है और यह हैस्वेंड है अपना कुछ आफिस का काम कर रहे हैं तो यही हमारा चोड़ा